आपके सात्विक खाने में मुझे इतना सात्विक कर दिया है कि मेरा मन कर रहा है मैं इस सात्विक्ता को थोड़ा और आगे बढ़ा हूं अगली सात्विक चीज हम क्या बनाने वाले अभी हम बनाएंगे जटपट हल्वा पहले लेंगे हम एक लिटर दूद्ट यह है होल मिल् प्लीव दब जर जब हल्वा बनाने का होगा तो हमेशा याद रखना टोन में लेना हमेशा होल मिल्क लेना तो दांशो एक ऐसी मिठा है नए अंदर खोया और नए अंदर गी यानए कि यह बहुत ही हल्दी मिठाई है चल अब यह दूद्ग गरम हो गया अपना अन्दर ड जब यह हल्वा बनाना होगा तब आपको कितमें चौड़ा बरतन में बनाना होगा चौड़े बरतन और चाहिए नॉन्स्टिक वेसल जल्दी बन जाएगा तला जी जब तक मैं इसे हिला रहा हूं तब तक आप मुझे यह पताईए कि यह सात्विक खाना होता क्या है जो ख इसा थे जी उने बहुत हो टोब ना लंगे और इस और दो इसने ट्रॉप यह जे रहारा तब तर्ला जी गांना जी बार्या तक थो डेला जो आपको अब निकाल लेंगे जैस जैसे खंडा हो जाएगा न ईससे फूगा धारा कि टूब डूब हून हो जाए जैग जाए आ कालें ओके थैंक यू अरे वार कैसा बढ़िया लग रहा है अब हम डालेंगे काडमम पाउडर काडमम पाउडर और हल्की तरह हिला देगे अब बदाम पिसा जालो पड़ बाद में थोड़ा सा इनी फ्रूट इनी फ्रूट ऊपर डाल सकते यह मैंगो है अच्छा तो यह मैं डाल दो उसके उपर थोड़ा संदा होने दिन बाद में देखो चाहिए दूद एक लीटर दही दो टेबल स्पून चीनी 100 ग्राम केसर दो चुटकी भर और इलाइची गाड़ा हो जाने पर एक बोल में निकालने और इलाइची पाउडर मिक्स करें पादाम पिस्ता से गानिश करें और फ्रूट के साथ सर्फ करें जटपट हलुआ तयार है झाल